नजर आती नहीं मंजिल।
बॉलीवुड में अपनी मंजिल तलाश करने वाले संगीतकार का नाम Ravindra Jain है। फिल्म कांच और हीरा से फिल्मी सफर की शुरुआत हुई, सौदागर से पहचान मिली और चोर मचाए शोर में सफलता ने कदम चूमे। फिल्म फकीरा तक आते आते Ravindra Jain के गीत संगीत की चर्चा तोता मैना भी करने लगे थे।
तोता मैना की कहानी तो पुरानी पुरानी हो गई।
Ravindra Jain के फिल्मी संघर्ष और सफलता की ढेरों कहानियां हैं। इनमें एक दिलचस्प किस्सा फिल्म कोतवाल साहब का भी है, जो शायद दर्शक नहीं जानते। फिल्म कोतवाल साहब के निर्माता पवन कुमार थे और निर्देशन में ऋषिकेश मुखर्जी का नाम था। इस फिल्म में संगीत की जिम्मेदारी एस डी बर्मन के सुरीले हाथों में थी। ऋषिकेश मुखर्जी कोतवाल साहब को म्यूजिकल फिल्म बनाना चाहते थे, इसलिए एस डी बर्मन के साथ गीत संगीत की चर्चा होने लगी। साथ ही साथ फिल्म की शूटिंग भी चलने लगी। अचानक एस डी बर्मन की तबीयत खराब हो गई और वो हॉस्पिटल में एडमिट हो गए, जिससे उनके संगीत का काम रुक गया। इससे फिल्म की शूटिंग में व्यवधान आ गया। इस बात को समझते हुए एस डी बर्मन ने ऋषिकेश मुखर्जी को हॉस्पिटल बुलाया और कोतवाल साहब फिल्म छोड़ने का फैसला सुनाया। इस निर्णय से निर्माता निर्देशक हैरान हो गए। फिल्म का भविष्य संकट में आ गया। निर्माता पवन कुमार फिल्म में संगीत के लिए बर्मन दा के बेटे आर डी बर्मन के बारे में सोचने लगे, लेकिन बर्मन दा अपने बेटे आर डी बर्मन के नाम पर सहमत नहीं हुए। इससे ऋषिकेश मुखर्जी की परेशानी और बढ़ गई। तब बर्मन दा ने एक मशवरा दिया कि इस फिल्म में आप लोग संगीत निर्देशक के लिए Ravindra Jain को फाइनल कीजिए, वो बहुत गुणी संगीतकार है, इस फिल्म के लिए मुझसे अच्छे गाने बनाएगा। निर्माता निर्देशक ने बर्मन दा के विश्वास पर विश्वास करते हुए Ravindra Jain को बुलाया और सारा किस्सा सुनाया। Ravindra Jain ने इसे अपनी खुशनसीबी समझा कि हिंदी सिनेमा के लेजेंड संगीतकार ने उनका नाम आगे बढ़ाया है, इसलिए Ravindra Jain श्रद्धा के साथ फिल्म कोतवाल साहब को संगीत से सजाने में लग गए। गीत की रिकॉर्डिंग के लिए स्टूडियो पहुंच गए। गाना आशा भोसले जी ने गाना था। Ravindra Jain ने आशा जी को गाना याद करा दिया और गाना एक ही टेक में ओके हो गया। Ravindra Jain इस गाने से खुश थे, लेकिन आशा भोसले के रिक्वेस्ट पर गाने को एक बार फिर रिकॉर्ड किया गया। इस बार आशा जी अपनी गायकी से संतुष्ट थीं, लेकिन Ravindra Jain ने पूछा कि जब गाना पहले टेक में ही फाइनल हो गया था तो आपने इसे दोबारा क्यों गाया? ये बात सुनकर आशा जी मुस्कुराकर कहने लगीं कि रविदा, ये गाना गायकी के लिए बहुत मुश्किल था, इसकी धुन सुनने में आसान लगती है, लेकिन गाने में बहुत कठिन है। आपका कंपोज किया हुआ ये गीत गायकों के लिए पैमाना बनेगा, जो इस गीत को गाने में सफल होगा वही सफल गायक कहलाएगा।
साथी रे भूल न मेरा प्यार।
ये वही गाना है जिसे आशा जी ने गायकी का पैमाना माना है। आशा भोसले ने खुश होकर सौ रुपए के नोट पर साइन करके Ravindra Jain को दिया। वो सौ रुपए का नोट Ravindra Jain के लिए फिल्म फेयर पुरस्कार के बराबर था। इस सम्मान ने संगीतकार का हौसला बढ़ा दिया और फिल्म कोतवाल साहब का संगीत दर्शकों में लोकप्रिय हुआ। गीतकार हसरत जयपुरी ने भी इस फिल्म के लिए अपनी कलम चलाई और शानदार गीत लिखा।
हमरा बलमा बेईमान सौतनिया को चाहे हमसे भी निभाए हमरा।
Ravindra Jain के गीत संगीत से सजाकर फिल्म कोतवाल साहब सिनेमा घरों तक पहुंची और सफलता पाने में सफल रही। आज Ravindra Jain की पुण्यतिथि है। वो हमारे बीच नहीं है, लेकिन उनका गीत संगीत हमेशा संगीत प्रेमियों के साथ रहेगा। MSK Digital महान संगीतकार Ravindra Jain को हार्दिक श्रद्धांजलि अर्पित करता है। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज हमारे चैनल MSK Digital को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट्स और शेयर करें। नमस्कार, धन्यवाद।